दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। जैसा कि आपको पता है कि इस समय दो प्रशिक्षण चल रहे हैं पैरेलली। एक तो निष्ठा प्रशिक्षण के मॉड्यूल चल रहे हैं, दूसरे सेवारत प्रशिक्षण चल रहे हैं। सेवारत प्रशिक्षण के अंतर्गत जो उच्च प्राथमिक स्तर का गणित चल रहा है, उसके गणित के HCF भाग को देखेंगे, उसके प्रश्नोत्तरी भाग को देखेंगे हम। कॉपियों की वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो तीन, छः, बारह व पंद्रह के बंडलों में अलग-अलग किंतु बराबर बराबर बांटी जा सके। दोस्तों, ये क्वेश्चन HCF पार्ट में नहीं होना चाहिए, ये LCM पार्ट का है, लेकिन फिर भी हम कर लेते हैं जब दिया है तो। तो इनके LCM निकालना है, तो इसका LCM होगा तीन, छः, बारह और पंद्रह का LCM होगा सिक्सटी। एक विद्यालय की कक्षा में सात में नब्बे और कक्षा आठ में एक सौ बीस छात्र हैं। इन्हें बड़ी से बड़ी समान छात्र संख्या में बांटने पर प्रत्येक समूह में छात्रों की संख्या कितनी होगी? ये HCF का पार्ट है। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है, नाइन्टी और वन ट्वेंटी का होगा थर्टी। पचपन मीटर लंबे और बाईस मीटर चौड़े, ये चौड़े नहीं है चौड़े है, एक मैदान में वर्गाकार दरियां बिछानी है। एक ही नाप की कम से कम बिछाई जाने वाली दरियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो पचपन और बाईस का वर्गाकार अगर वन वर्ग मीटर की दरियां बिछाई जा रही हैं तो कितनी बिछाई जा सकती हैं? तो ग्यारह। पचपन और बाईस का HCF निकालेंगे तो होगा ग्यारह। तीन हौजों में क्रमशः तीन सौ तीस, तीन सौ पचहत्तर और चार सौ पचास लीटर पानी भरा है। बड़े से बड़े पीपे की धारिता बताइए जिससे इन हौजों के पानी को पूरी पूरी बार में निकाला जा सके। तो इनका HCF क्या हो जाएगा? फाइव तो सभी में कॉमन है ही है, और थ्री से भी डिवाइड हो जाएंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन लीटर। तीन संख्याएं एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, ये दोनों का मासा बारह है, तो ये संख्याएं हैं बारह, बारह कॉमन होगा, बारह कॉमन फैक्टर है इनका, तो बारह चौबीस छत्तीस हो गई।
तीन लकड़ी के लट्ठे क्रमशः छत्तीस मीटर, पैंतालीस मीटर तथा तिरसठ मीटर लंबे हैं। इन्हें बराबर लंबाई के छोटे छोटे गुटकों में बांटना है। प्रत्येक गुटके की अधिकतम लंबाई है। तो इनका HCF निकालेंगे। इनका HCF कितना हो जाएगा? नौ। नौ मीटर हो गया। दो क्रमागत विषम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक है। दो क्रमागत विषम संख्याएँ कौन सी हो सकती हैं? जैसे मान लीजिए तीन है और पाँच है। तो जो क्रमागत विषम संख्याएँ होंगी उनमें कभी भी कोई भी चीज़ कॉमन नहीं आएगी। तो इनका मासा कितना होएगा? तो इनका मासा हमेशा वन ही होगा। दो क्रमागत सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक, जो सम संख्याएँ होती हैं वो हमेशा दो से डिवाइडेड होती है। मान लीजिए दो और चार है क्रमागत सम संख्या है, तो हमेशा इनका जो कॉमन आएगा वो दो तो आएगा ही आएगा। तो दो हो गया, इनका जो मासा है वो दो हो गया। वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो एक सौ अस्सी व एक सौ बानवे को पूरी पूरी विभाजित कर सके। तो वो क्या हो जाएगी, इन दोनों का मासा निकालोगे आप तो बारह। अड़तालीस, चौंसठ और बहत्तर का सर्वनिष्ठ गुणनखंड है। सर्वनिष्ठ गुणनखंड का मतलब HCF ही होता है, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा गलत है। इसे कोई सा भी आंसर नहीं होना चाहिए, या सिक्सटी फोर इसमें या तो सिक्सटी फोर गलत है या इसके आंसर गलत है। लेकिन जब क्वेश्चन दिया है तो आंसर तो देना ही है, तो इसका आंसर ट्वेंटी फोर दीजिए आप। निम्नांकित में चार किसका अपवर्तक नहीं है? चार जो इन संख्याएँ दी हैं जो चार से डिवाइड नहीं होंगी, तो ये आठ सौ छः चार से डिवाइड नहीं होगी। आठ का सबसे बड़ा अपवर्तक है, तो आठ के अपवर्तक कौन कौन से? एक, दो, चार, आठ, तो सबसे बड़ा हो गया आठ। सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या वो होती है जो अपने आप से और एक से विभाजित हो जाए, एक से और अपने आप से, एक से और स्वयं से विभाजित हो जाए। तो इसका मतलब उनके दो फैक्टर होने चाहिए मिनिमम। तो सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या है दो, एक तो अभाज्य संख्या है ही नहीं है, तो दो है, आंसर हो जाएगा दो। सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या एक होती नहीं है, दो सम है, तीन है।
दस से छोटी अभाज्य संख्याएँ कौन कौन सी होती है? वो होती है दो, तीन, पाँच, सात। पंद्रह क्वेश्चन हो गए आपके, पंद्रह क्वेश्चन सबमिट करेंगे, ये आपका स्कोर हो गया। Thanks for watching.